बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम मॉड्यूल 140 डिस्कस करेंगे। मॉड्यूल 140 है, हमें ये बता रहा है कि हम किस तरह से प्रोटेक्टेड शेयर्ड वेरिएबल्स को क्रिटिकल सेक्शन के अंदर यूज़ कर सकते हैं। क्रिटिकल सेक्शन हमें कैसे हेल्प करता है to use protected shared variables. Previously हमने जिस तरह से देखा है कि कोई शेयर्ड रिसोर्सेज होते हैं, ऐसे रिसोर्सेज होते हैं जिसको कि number of threads at a time use कर रही होती हैं, और ये पॉसिबल नहीं होता कि सारी की सारी थ्रेड्स एक ही वक्त में उस रिसोर्स को एक्वायर कर सकें। उसके लिए ज़रूरी होता है सही रिज़ल्ट के लिए कि एक वक्त में एक ही थ्रेड उसको एक्वायर करे और बाकी थ्रेड्स उसके ऊपर वेट करें। तो इस सिचुएशन के अंदर हमने देखा है कि क्रिटिकल सेक्शन एक ऐसा ऑब्जेक्ट है जिसको कि हम ये वाली पॉलिसी, ये म्यूचुअल एक्सक्लूजन और सिंक्रोनाइजेशन इन्फोर्स करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। अब उसके से रिलेटेड हमने कुछ फंक्शंस भी देखे थे, enter critical section, leave critical section, उनको हम देखेंगे कि किस तरह से यूज़फुली इस्तेमाल किया जा सकता है टू इंश्योर कि जी इस तरह का हमारा जो शेयर डेटा है वो प्रोटेक्टेड रहे। तो क्रिटिकल सेक्शन को यूज़ करना, ये वाला जो ऑब्जेक्ट है इसको यूज़ करना बड़ा ईजी है, इंट्यूटिव है और बहुत कोई ज़्यादा कम्प्लेक्सिटीज़ के बगैर आप इजीली इस क्रिटिकल इस ऑब्जेक्ट को यूज़ कर सकते हैं अपने प्रोग्राम के अंदर। फॉर एग्ज़ाम्पल इसके अंदर एक हम अगर एक एग्जांपल कंसिडर करें कि जी एक सर्वर एप्लीकेशन है, उसके अंदर कई सारी थ्रेड्स चल रही हैं, कई सारी रिक्वेस्ट आ रही हैं, हर रिक्वेस्ट के ऊपर एक थ्रेड रन हो रही है। तो एक कह लेंगे आप प्राइमरी थ्रेड है जो कि सर्वर है, और आगे जो भी रिक्वेस्ट है उसके लिए एक एक थ्रेड रन होना शुरू हो जाती है। तो कई सारी आपके पास वर्कर थ्रेड्स हैं और फिर कुछ शेयर्ड इन्फॉर्मेशन है। शेयर्ड इन्फॉर्मेशन हो सकती है जैसे नंबर ऑफ़ रिक्वेस्ट, जब भी कोई एक थ्रेड आती है तो वो नंबर ऑफ़ रिक्वेस्ट को इंक्रीमेंट कर देती है, ठीक है। नंबर ऑफ़ रिस्पॉन्सेज, जब एक थ्रेड का रिस्पॉन्स कंप्लीट हो जाता है तो वो रिस्पॉन्स को इंक्रीमेंट कर देती है। Current request currently under process, कि जब भी एक थ्रेड अपनी प्रोसेसिंग कर रही है तो वो इस नंबर को इंक्रीमेंट कर देती है, जब प्रोसेसिंग कंप्लीट कर देती है तो वापस डिक्रीमेंट कर देती है। तो इस तरह का एक स्टेटस हमें अगर मेंटेन करना है, स्टैटिस्टिक्स मेंटेन करनी है, तो इस स्टैटिस्टिक्स को मेंटेन करने के लिए हमें नंबर ऑफ़ शेयर्ड वेरिएबल्स चाहिए होंगे, और वो शेयर्ड वेरिएबल्स जितनी भी आपकी थ्रेड्स हैं, जितनी भी आपके रिक्वेस्ट के अगेंस्ट थ्रेड्स बन रही हैं, उन थ्रेड्स के बीच में शेयर होगा। अब उन शेयर्ड वेरिएबल्स को कंट्रोल करने के लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए हम क्रिटिकल सेक्शन का इस्तेमाल करेंगे।
तो आ, हम क्यों क्रिटिकल सेक्शन का इस्तेमाल करेंगे? क्योंकि हम ये अलाउ नहीं कर सकते कि सारी की सारी थ्रेड्स इन वेरिएबल्स को एट ए टाइम मॉडिफाई करें। हमने देखा था अगर number of threads at a time एक ही वेरिएबल को मॉडिफाई करने की कोशिश करते हैं तो ये पॉसिबल है कि उनके बीच में कुछ इस तरह से स्विचिंग हो कि रिज़ल्ट जो है हमारा सही ना आए। तो हम ये इन्फोर्स करेंगे by means of critical section कि इस तरह के एरर्स ना आए कंकरेंसी में जो हम एक्सपीरियंस करते हैं। तो क्रिटिकल सेक्शन को हम इजीली क्रिएट भी कर सकते हैं और बहुत उससे भी ज़्यादा आसानी के साथ हम उसको यूज़ भी कर सकते हैं। यहाँ पे हम एक एग्जांपल देंगे, उस एग्जांपल के अंदर हम बताएंगे, उस एग्जांपल एक टेम्पलेट्स है, उस टेम्पलेट की मदद से हम ये शो करेंगे कि किस तरह से आप एक क्रिटिकल सेक्शन के ऑब्जेक्ट को यूज़ कर सकते हैं। और फिर उसके लिए हमने एक, क्योंकि प्रीवियस जो हमने कंकरेंसी की एग्जांपल दी थी तो उसके अंदर एक इंटरमीडिएट हमने वेरिएबल भी यूज़ किया था, तो इस एग्जांपल के अंदर भी इंटरमीडिएट वेरिएबल यूज़ करते हैं और फिर हम उसको अगर कंकरेंटली रन करेंगे तो क्या वही प्रॉब्लम जो हमने प्रीवियसली इनकाउंटर की थी विदाउट यूजिंग क्रिटिकल सेक्शन, क्या प्रॉब्लम फिर से इनकाउंटर होती है या नहीं होती। तो एक सिंपल सी एग्जांपल है जिसके अंदर इस चीज़ को हम अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं। ये एक छोटा सा टेम्पलेट है। इस टेम्पलेट के अंदर आप देखें कि ये क्रिटिकल सेक्शन ऑब्जेक्ट हमने बनाया है, सी एस एल इसका नाम रखा और इस ऑब्जेक्ट की टाइप है क्रिटिकल सेक्शन, और साथ हमने एक इंटरमीडिएट वेरिएबल बना लिया n of type volatile. Volatile हमने देखा था कि एक ऐसा वेरिएबल होता है जिसको कि जब भी मॉडिफाई किया जाता है तो उसको वापस मेमोरी के अंदर रखने की कोशिश करता है, उसको फॉर ऑप्टिमाइजेशन कंपाइलर जो है वो रजिस्टर के अंदर नहीं रखता, जो ही उसके अंदर ऑपरेशन होता है तो उसको वापस मेमोरी में रखने की कोशिश करता है। तो यहाँ पे हम इनिशियलाइज कर देते हैं। फर्स्टली ऑफ कोर्स ये ऑब्जेक्ट है, तो जो भी ऑब्जेक्ट विंडोज़ का होता है आपको पता है कि पहले आपने उसको इनिशियलाइज करना है, क्रिएट करना है या वट एवर, उस ऑब्जेक्ट की मुनासिबत से जो भी इनिशियलाइजेशन है वो आपने करनी है। तो आपने इस क्रिटिकल सेक्शन ऑब्जेक्ट को इनिशियलाइज कर दिया। सी एस वन आपका क्रिटिकल सेक्शन ऑब्जेक्ट है, इसको आपने इनिशियलाइज कर लिया। आप इनिशियलाइज करने के बाद आपकी ये कह लें कि थ्रेड है, इस थ्रेड के अंदर जो भी आपका कोड वगैरह है इसके अंदर ये वाला पार्ट आप समझें ये क्रिटिकल सेक्शन है। क्यों क्रिटिकल सेक्शन है? क्योंकि ये एक वेरिएबल है एन, जिसको कि हमने इधर वॉलेटाइल डिफाइन किया हुआ है ग्लोबली। ये आपका थ्रेड फंक्शन है, यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। एन जो है वो ग्लोबली डिफाइंड है एज अ वॉलेटाइल, और ये क्रिटिकल सेक्शन भी ग्लोबली डिफाइंड है। इस चीज़ पे आप गौर करें कि क्रिटिकल सेक्शन को आपने ग्लोबली डिफाइन करना है ताकि उस प्रोसेस के अंदर जितनी भी थ्रेड्स हैं उन तमाम थ्रेड्स को ये क्रिटिकल सेक्शन अवेलेबल हो। ये आपने यहाँ पे थ्रेड डिफाइन कर लिए। इस थ्रेड के अंदर आप बेसिकली अपने एन को जो है एक इंक्रीमेंट करना चाहते हैं, और यहाँ पे हमने क्योंकि प्रीवियस एग्जांपल के अंदर इस तरह किया था तो इधर भी हम यही कर रहे हैं कि इंक्रीमेंट करने के लिए हम एक बीच में इंटरमीडिएट वेरिएबल यूज़ कर रहे हैं एम। एम वॉलेटाइल नहीं है।
एन वॉलेटाइल है। असल में हम एन को ही इंक्रीमेंट करना, चाहें तो हम वैसे भी कर सकते हैं उसको इंक्रीमेंट, लेकिन जस्ट फॉर एग्जांपल से एक समझाने के लिए हमने यहाँ पे बीच में इंटरमीडिएट वेरिएबल का भी इस्तेमाल किया। तो पहले m को हम n असाइन करते हैं, m के अंदर एक इंक्रीमेंट करते हैं और m की वैल्यू n को असाइन कर देते हैं। चुनाचे n के अंदर एक इंक्रीमेंट हो जाना चाहिए। लेकिन ऐसा करने से पहले क्योंकि हमने n की वैल्यू को चेंज करना है और n एक ग्लोबल वेरिएबल है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एंटर क्रिटिकल सेक्शन करें। अगर इसको ओनरशिप मिल जाती है तभी एग्जीक्यूशन यहाँ पे आएगी और ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट। अगर ओनरशिप नहीं मिलती तो इसको वेट करना पड़ेगा। कब तक वेट करना पड़ेगा? जब तक कोई दूसरा, अगर कोई थ्रेड क्रिटिकल सेक्शन के अंदर है, जब तक वो क्रिटिकल सेक्शन को लीव नहीं कर जाती। और फिर जब आपने इसको मॉडिफाई कर लिया, मज़ीद कोई और प्रोसेसिंग ना करें, यानी कि ऐसी प्रोसेसिंग ना करें जिसके अंदर लोकल वैल्यूज़ ने चेंज होना है, जिसका प्रोटेक्शन के साथ ताल्लुक़ नहीं है, जिसका कि म्यूचुअल एक्सक्लूजन या सिंक्रोनाइजेशन के साथ ताल्लुक़ नहीं है, वो सारी प्रोसेसिंग आप बाहर ले जाएं, इस एरिया के अंदर ले जाएं। ठीक है, ऐसी प्रोसेसिंग जो कि कंकरेंटली परफॉर्म हो सकती है। इस एंटर क्रिटिकल और लीव क्रिटिकल के अंदर आप सिर्फ वो प्रोसेसिंग करें जो कि कंकरेंटली नहीं परफॉर्म हो सकती। तो यहाँ पे हमने वो प्रोसेसिंग की, प्रोसेसिंग करने के बाद आपने लीव क्रिटिकल सेक्शन कर दिया। तो सिंपल रूल है, एंटर होने से पहले एंटर क्रिटिकल सेक्शन, ब्लॉक नहीं होता तो उसको एक्सेस मिल जाएगी, उसको ओनरशिप मिल जाएगी। ओनरशिप मिलने के बाद ऑपरेशन परफॉर्म करें, ब्रीफ जो भी ऑपरेशन है, और वो ऑपरेशन करने के बाद आपने लीव क्रिटिकल सेक्शन। ये एक थ्रेड है, इस तरह कई थ्रेड्स हो सकती हैं और वो कई सारी थ्रेड्स जो हैं वो हो सकता है कंकरेंटली रन करें। फिर आपने वो वाला पार्ट जो कि रिमाइंडर पार्ट है, जो कि कंकरेंसी के बगैर भी एग्जीक्यूट हो सकता है, वो वाला पार्ट एग्जीक्यूट होगा। उसके एग्जीक्यूट होने के बाद जब आपने इस थ्रेड को एंड करना है, जब आपको इस प्रोग्राम को एंड करना है, सारी थ्रेड्स एंड हो जाती हैं, प्रोग्राम एंड हो जाता है। प्रोग्राम को एंड करने से पहले आपने अपने क्रिटिकल सेक्शन को डिलीट भी करना है। यहाँ पे आपने उसको इनिशियलाइज़ किया था तो यहाँ पे डिलीट कर, ठीक है। इनिशियलाइज़ जब किया था इस तरीके से इनिशियलाइज़ किया कि सारी थ्रेड्स को अवेलेबल हो जाए, और जब डिलीट करना है, जब सारी थ्रेड्स जो हैं वो रिटर्न कर जाती हैं, कंप्लीट हो जाती हैं, उनके ऊपर एग्जीक्यूशन उनकी कंप्लीट हो जाती है, तब आपने क्रिटिकल सेक्शन को डिलीट कर दिया। लेकिन हर स्पेसिफिक थ्रेड ने क्रिटिकल सेक्शन में एंटर होने से पहले एंटर क्रिटिकल सेक्शन कॉल करना है और निकलने के बाद लीव क्रिटिकल सेक्शन ज़रूर कॉल करना है। ऐसा नहीं करेंगे डेडलॉक सकर हो सकता। अब इस चीज़ का हम इफेक्ट देखते हैं, क्या इफेक्ट हुआ। फॉर एग्जांपल आपने दो थ्रेड्स रन की, एक थ्रेड वन है और एक थ्रेड टू है, दो थ्रेड्स रन हुई, जिस तरह हमने प्रीवियस एग्जांपल के अंदर देखा था। आपने इधर एन की वैल्यू चेंज करने से पहले क्या किया, एंटर क्रिटिकल सेक्शन कॉल की। ये अपने क्रिटिकल सेक्शन के अंदर एंटर हो गया, इस पॉइंट पे किसी वजह से स्विचिंग होगी और ये वापस रेडी स्टेट के अंदर चला गया। इस ड्यूरेशन के लिए ये थ्रेड जो है रेडी स्टेट के अंदर स्विचिंग होके ये दूसरी थ्रेड पे चला जाता है और दूसरी थ्रेड के अंदर जब जाता है तो ये क्रिटिकल सेक्शन को कॉल करने की कोशिश करता है, क्रिटिकल सेक्शन को कॉल करने की कोशिश करता है, लेकिन क्या होगा, एंटर क्रिटिकल सेक्शन करेगा, एंटर क्रिटिकल सेक्शन करते साथ ही ब्लॉक हो जाएगा। इस ड्यूरेशन के लिए ये ब्लॉक्ड रहा। क्यों ब्लॉक्ड रहा? क्योंकि इधर ऑलरेडी ये क्रिटिकल सेक्शन के अंदर एंटर हुआ हुआ है। ऑल दो इसका क्रिटिकल सेक्शन कंप्लीट नहीं हुआ, क्रिटिकल सेक्शन के दौरान ही स्विचिंग होगी और इस पर एग्जीक्यूशन चली गई और उस टाइम स्लॉट के ऊपर जिस जो इस दूसरी थ्रेड को मिला है ये भी क्रिटिकल सेक्शन में एंटर होने की कोशिश कर रहा था, लेकिन ये क्रिटिकल सेक्शन में एंटर नहीं हो जाता हो सकता क्योंकि ये क्या हो गया, ब्लॉक हो। इस टाइम पीरियड के लिए ये ब्लॉक रहेगा। जो भी उसको आगे जितनी भी उसकी स्लॉट है, जो भी उसका क्वांटम है, उस क्वांटम के लिए ये वाली थ्रेड जो है ब्लॉक्ड रहेगी। वापस स्विचिंग होती है, वापस स्विचिंग होने पे ये अगेन रनिंग स्टेट के अंदर आ जाता है। जब ये रनिंग स्टेट के अंदर आ जाता है तो उसी पॉइंट से आगे कंटिन्यू करेगा जिस पॉइंट पे उसने एग्जीक्यूशन छोड़ी थी। तो अगला ये वाला स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा और फिर ये लीव क्रिटिकल सेक्शन कर देगा। जब ये लीव क्रिटिकल सेक्शन करता है तो साथ ही साथ ये अब अपने क्रिटिकल सेक्शन के अंदर एंटर हो सकेगा, ठीक है। लेकिन जब तक ये क्रिटिकल सेक्शन के अंदर मौजूद है ये अपने क्रिटिकल सेक्शन में एंटर नहीं हो सकता। ये क्या रहेगा, ब्लॉक रहेगा। इसके लीव होने के बाद ही ये अपने क्रिटिकल सेक्शन के अंदर एंटर हो सकेगा, उससे पहले ये किसी सूरत भी अपने क्रिटिकल सेक्शन में एंटर नहीं होगा। तो ये चीज़ इंश्योर करती है कि थ्रेड वन जब तक अपने क्रिटिकल सेक्शन के अंदर है कोई दूसरी थ्रेड जो है वो एन की वैल्यू को जो है मॉडिफाई ना करे। अगर कोई दूसरी थ्रेड एन की वैल्यू को मॉडिफाई करने की कोशिश करेगी तो क्या हो जाएगी, ब्लॉक हो जाएगी। इस टाइम पीरियड के अंदर जिस तरह नज़र आ रहा है कि ये ब्लॉक हो गई थी, थ्रेड जो भी अटैम्प्ट करेगी क्रिटिकल सेक्शन में एंटर होने के लिए, जबकि पहले ही थ्रेड वन क्रिटिकल सेक्शन में है, तो वो थ्रेड ब्लॉक हो जाएगी। यहाँ पे दो थ्रेड शो हो रही हैं, अगर कई सारी थ्रेड्स भी होती हैं और वो सारी भी अटैम्प्ट करती हैं क्रिटिकल सेक्शन में एंटर होने के लिए तो वो भी ब्लॉक हो जाती। और फिर जब ये यहाँ से लीव करती ये वाली थ्रेड, तो उन कई सारी थ्रेड्स में से सिर्फ एक ही थ्रेड की टर्न आती, सारों की टर्न ना आती। ये डिज़ाइन ही इस तरीके से किया गया कि एक वक्त में सिर्फ एक ही थ्रेड जो है वो अपने क्रिटिकल सेक्शन के अंदर एंटर हो सकेगी और बाकी थ्रेड्स अगर कोशिश भी करेंगी तो वो ब्लॉक होती जाएंगी जब तक कि फर्स्ट थ्रेड जो है वो अपने क्रिटिकल सेक्शन को लीव नहीं करती।